Very very good evening, very very good evening. Last chapter की एक छोटी सी क्लास 15 से 20 मिनट की क्लास रहती है, वो अलग से अपलोड हो जाएगा, वो रिकॉर्ड हो नहीं पाया। आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट कर लेते हैं। उस चैप्टर का नाम है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, और एक एक चीजें आराम से हम हर चीज को देखेंगे कि क्या है नहीं है। तो पहला practical main chapter income tax में आपका स्टार्ट होने जा रहा है, that is income from house property. हाँ, इस चैप्टर के अंदर कुछ बच्चों को पुराने स्लैब और नए स्लैब रेट की जरूरत पड़ेगी, 10% चांसेस है। वो प्लीज आपके पास टाइम मिलेगा, वो आप देख लीजिएगा, ओल्ड स्लैब और न्यू स्लैब, क्योंकि कुछ टैक्स के अंदर डिडक्शन का यहाँ कॉन्सेप्ट आएगा तो वो हम देखेंगे। तो 2 दिन का टाइम है, वो आप देख लीजिएगा। सर चैप्टर कंप्लीट हो गया, वो चैप्टर बस एक क्लास का मैंने कहा है आपको, एक क्लास रहता है, उसके बाद तो कंप्लीट हो जाएगा। करें स्टार्ट। तो सर आज क्या पढ़ाओगे? आज पढ़ाएंगे हम इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। अब हाउस का मतलब आप देख सकते हो, ये हमारा एक घर बना हुआ है, इसको हम बोलेंगे हाउस। जो आपके सामने घर दिख रहा है इसको बोलेंगे हाउस। तो इनकम कैसे आएगा? जब कभी भी ये घर हम किस पे देंगे सर? किराया पे देंगे। इस, इस घर को हम किराए पे देंगे, यानी जो इसे हम रेंट पे देंगे, उस रेंट से जो इनकम आएगा, उस इनकम पे जो हमें टैक्स देना होगा उसको बोलेंगे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। मतलब सर समझते हैं, हमें 5 हेड्स पढ़ाए जाते हैं पूरे सिलेबस में income tax की दुनिया में। चाहे आप दुनिया का कोई भी कोर्स कर लो, दुनिया मतलब भारत से जो रिलेटेड है, उसके अंदर 5 ही हेड पढ़ाए जाएंगे। बोलेंगे ये कर लो, income tax खत्म। सबसे पहला heads of income, heads of income, heads of income. सबसे पहला हेड होता है दैट इज आपका income from salary, income from salary. दूसरा हेड होता है आपका income from house property. Sir income from salary क्या होता है? जो जब आप जॉब करते हो कहीं भी, उस जॉब से जो पैसा आप कमाते हो उसको क्या बोलते हैं? सैलरी। तो इस सैलरी वाले इनकम पे कैसे टैक्स लगाया जाए, इस सैलरी वाले इनकम पे टैक्स लगाने के रूल को पढ़ेंगे हम किसमें? इनकम फ्रॉम सैलरी में। दूसरा हेड है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। जो आपका घर है इस घर से जो आपका रेंट निकलेगा, जो इस घर से क्या निकलेगा, रेंट निकलेगा, इस रेंटल इनकम, जो भी इस घर से रेंट निकलेगा, इस रेंटल इनकम का जो भी पैसा टैक्स देना है वो किसी न किसी रूल के तहत देना है, तो वो रूल पढ़ाया जाएगा आपको इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। तीसरा होता है हमारा income, income from capital gain. Income from capital gain का मतलब होता है आप कोई भी एनी एसेट अगर आप सोल्ड कर देते हो तो उस पे जो प्रॉफिट आपका होगा, उस प्रॉफिट के ऊपर किस रूल के तहत टैक्स लगेगा, तो वो कैपिटल गेन रूल के तहत टैक्स लगेगा। तो यहाँ पे सीखेंगे। देखो सैलरी एक अलग ही चीज हो गई, जॉब कर रहे हो, घर से किराया अलग ही चीज हो गया, उसके अलग रूल बने हैं। ऐसे ही आपका एसेट्स बेच देते हो, आपने गोल्ड बेच दिया, मकान बेच दिया, आपने शेयर्स बेच दिए, तो वो सारे आपके एसेट्स, अगर उसको बेचोगे तो उस पर किस प्रकार से लगेगा वो यहाँ सिखाया जाता है। नंबर चार, इनकम फ्रॉम, मैं शॉर्ट फॉर्म में नहीं लिख रहा, मैं इनकम फ्रॉम बिजनेस लिख देता हूँ, ऐसे आपको समझ में आ जाएगा। Business and profession, income from business and profession, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में पीजीबीपी, बहुत फेमस नाम है ये। ये आप जब दुकानदारी अपना बिजनेस करोगे तो उस बिजनेस से जब प्रॉफिट कमाओगे तो ऐसे कौन-कौन से रूल के तहत कौन से इनकम को हमें लेना है, किस इनकम को नहीं लेना है, कौन से खर्चे आएँगे, कौन से खर्चे नहीं आएँगे, वो सब सिखाया जाता है। तो चार हेड हो गए। सर पांचवा कौन सा है? Income from, from other source. Other source का मतलब वो इनकम जो कि इन चारों में नहीं आ रहा, उसको इसमें डालो। जैसे क्या क्या हो सकता है, जैसे नंबर वन, आपको इंटरेस्ट से पैसा आ रहा है, और सर आपको डिविडेंड से पैसा आ रहा है, और सर आपने लॉटरी से पैसा जीत लिया, और सर आपने लॉटरी के अलावा अगर देखा जाए तो और क्या हो सकता है, आपका एग्रीकल्चर, वैसे तो एग्जेम्प्ट होता है, एग्रीकल्चर कहीं से ले रहे हो, तो बाकी सारे के बच्चे के बच्चे कहाँ आ जाते हैं, अदर सोर्स में। तो दुनिया में पैसे कमाने के पाँच ही हेड्स बनाए गए हैं और उसी हेड्स के अकॉर्डिंग हमें सारा का सारा लॉ, सारा का सारा रूल income tax में हमें समझना है, जिसमें से आज हम जो चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, धीरे-धीरे सभी करने हैं हमें, ये सारे ही करने हैं। मेन हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं that is income from house property, यानी मकान से जब रेंट मिलेगा तो उस रेंट पे हम किस प्रकार से टैक्स देंगे, किन-किन बातों का सावधानी रखेंगे, कौन से, अब हम खुद रह रहे हैं, वहाँ से किराया नहीं आया, किराएदार ने छह महीने रहा, छह महीने किराया लेके भाग गया, उस पे किस तरीके से टैक्स का ट्रीटमेंट होगा।
गिफ्ट देने वाला वो अदर सोर्स में आ जाएगा, गिफ्ट देने वाला अदर सोर्स में आ जाएगा। तो जो बाकी के मैं कह रहा हूं कि इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, ठीक है। किसी बच्चे को अगर कोई इनकम लगता हो नहीं सर इसके अलावा भी मुझे पता है कि एक इनकम कहीं और से भी हो सकती है, तो कमेंट में बताइए। किसी को लगता है कि ऐसा इनकम हो सकता है, मुझे पता है, तो मैं बता दूंगा आपको इन पांचों में से कहीं ना कहीं वो एडजस्ट हो जाएगा income. Cash gift other source का पार्ट है, गिफ्ट किस में जाएगा हमारा, अदर सोर्स के अंदर जाएगा। आपका लॉटरी हो गया और भी बहुत सारी चीजें हो गए, आपको कहीं रोड पे पड़े हुए पैसे मिल गए, वो भी आपके इनकम है। हाँ, वो भी लॉटरी, गैम्बलिंग, सट्टा सब अदर सोर्स में जाएगा। आपने हॉर्स रेस खेल लिया, आपने आईपीएल में पैसे लगा दिए, आपने लूडो में पैसे लगा दिए, आपने गेम से पैसे जीत लिए, भैया वो आपका बिजनेस थोड़ी ना है, वो आपका अदर सोर्स में जाएगा। ठीक है, तो अभी हम फिलहाल क्या पढ़ रहे हैं, सबसे पहले पता होना चाहिए किससे इनकम, हाउस प्रॉपर्टी से। तो सर मैंने जैसे बताया income from house property, rental income पे रूल हम सीखने वाले हैं। तो पहले हम समझ लेते हैं कि घर किसे बोला जाता है। समस्या तो ये है कि घर किसे बोला जाता है। चलो पहले हम क्या क्या पहले घर समझ लेते हैं, थोड़ा और देखते हैं कि क्या पढ़ेंगे। तो घर का मतलब बहुत सारी चीजें होती है। मान लेते हैं आपका एक जमीन है, ये लैंड है, और ऐसा भी पॉसिबल है ये लैंड जो है खाली है, आपने इस लैंड को किराए पे दिया। क्या कोई जमीन किराए पे दे सकता है? हाँ भाई देते हैं किराए पे। किसी को फंक्शन करना है, पार्टी करना है, तो देखा होगा कि भाई ये हमारा जमीन है और इसके ऊपर किराया लेंगे। किसी को कोई भी हमारे पास पार्किंग में लगाना है, भैया पार्किंग लगाना है थोड़े दिन के लिए, ये दे दो अपना, आपका खाली पड़ा हुआ है जगह प्लॉट वो, तो वो मुझे दे दो, तो बिल्कुल दे दिया जाता है। तो उससे भी तो क्या ले रहे हैं हम, किराया ही ले रहे हैं। उससे भी क्या ले रहे हैं हम, किराया ले रहे हैं। तो जब हम उससे किराया ले रहे हैं तो वो भी तो रेंट है, लेकिन बोला गया भैया रेंट किससे होना चाहिए, घर से। ये घर से किराया नहीं है, तो ये रेंट हम इस रेंट पे क्या रूल लगेगा वो नहीं सीख रहे हम। इस रेंट पे क्या रूल लगेगा वो नहीं सीख रहे हैं हम। हमें अगर मान लिया जाए कि ये रहा, अब यहां से मान लेते हैं यहां से हमें रेंट आ रहा है, छत नहीं डाला, बाकी दीवार बाउंड्री वगैरह डाल दी है मैंने, अब यहां से हमें रेंट मिल रहा है, तो क्या इस रेंट को हम हाउस प्रॉपर्टी में कंसीडर करेंगे क्या? बस छत नहीं डाला, चारों तरफ से बाउंड्री बाउंड्री दीवार डाल दी है, तो इसको भी, इस रेंट को भी हम हाउस प्रॉपर्टी की इनकम नहीं मानेंगे, इसको मानेंगे अदर सोर्स की इनकम। किसकी इनकम मानेंगे? Other source. बोला गया रेंट किससे होना चाहिए? रेंट होना चाहिए भाई आपके प्रॉपर घर होना चाहिए। हाँ, दरवाजे वरवाजे नहीं लगे वो अलग बात है, लेकिन छत दीवार होना जरूरी है। और जरूरी नहीं है कि ये जमीन, मतलब कि कैसा भी हो सकता है आपका ये, और उससे आपका जो भी रेंट आएगा वो भी हाउस प्रॉपर्टी का। कई बार मैंने देखा है कुछ घर वगैरह जैसे होते हैं कि वो आ, पहाड़ों एरिया में या बहुत जगह के पेड़ के ऊपर भी घर बना लेते हैं बहुत लोग, तो वहाँ से भी रेंट आ सकता है। क्या वो रेंट हाउस प्रॉपर्टी का होगा? तो जी हाँ, वो रेंट भी हाउस प्रॉपर्टी का रेंटल इनकम माना जाएगा। अब बात आती है कि सर यानी घर से रेंट आएगा तभी आप हाउस प्रॉपर्टी में टैक्सेबल होगा। जी हाँ, जब घर से रेंट मिलेगा तभी हाउस प्रॉपर्टी के under the head of taxable होगा। इस बात को समझ गए आप कि को क्या होना चाहिए, रेंट। चलिए, आपको इतना थोड़ा सा क्लियरिटी मैंने दिया कि घर से जो रेंट आएगा उस पर टैक्स होगा। अच्छा सर, इसमें क्या क्या पढ़ाओगे आप? इसके अंदर मैं पढ़ाऊँगा कुछ सेक्शन, सेक्शन 22 पढ़ेंगे, सेक्शन 27 पढ़ेंगे, जो 22 और 27 आज ही स्टार्ट करेंगे, 23 पढ़ेंगे, 24 पढ़ेंगे, 25 ए और 26। कुछ ये सेक्शन है जो हमें इसमें एक एक करके पढ़ना है। इस सारे सेक्शन को जब हम पढ़ लेंगे, और इतने सेक्शन में इतने सारे टॉपिक्स हैं, सात टॉपिक, अगर ये सातों टॉपिक कर लेंगे हम तो हमारा चैप्टर हो जाएगा खत्म। तो सबसे पहला, हर किसी में पहला जो सेक्शन होता है वो होता है चार्जेबिलिटी, कि ऐसा क्या होगा जिसके ऊपर आपको लगाना, कौन। अब मान लो कई बार हो सकता है कि रेंट कोई भी रिसीव कर सकता है, मैं मालिक हूँ, मकान मालिक, तो मैं भी रिसीव कर सकता हूँ, हो सकता है मेरे बिहाफ पे कोई और रिसीव कर रहा है, तो अब टैक्स कौन देगा? मकान मालिक के पास तो पैसा आया नहीं, आया उसके ब्रदर के पास, तो अब कौन टैक्स देगा? उसके भाई को भरना चाहिए या मकान मालिक को भरना चाहिए? तो वो सारे जितने भी सर्कमस्टांसेस, जितने भी पॉसिबिलिटी होती है, सभी चीजों को देखेंगे। तो पहले चार्जेबिलिटी देखते हैं, डेफिनेशन क्या कहता है, डेफिनेशन को समझेंगे। ये रहा चार्जेबिलिटी, कहता है चार्जेबिलिटी में the annual value of any property. पहला वर्ड तो ये समझना है कि what is the annual value. Annual value क्या होता है? एनुअल वैल्यू, तो एनुअल वैल्यू को जानना है तो आपको सेक्शन 23 समझना होगा। अच्छा सर, एनुअल वैल्यू को जानना है तो आपको सेक्शन 23 यहां पे सिखाया जाएगा, लेकिन मैं अभी रफली आइडिया देता हूं एनुअल वैल्यू क्या होता है। जो हमारा मकान का किराया होता है, जो मकान का किराया होगा, जो मकान का रेंट होगा, उस रेंट की हम बात कर रहे हैं। वो रेंट मान लो कि 2 लाख रुपए है। अब आप एक बात बताओ, आप income tax बचाने के लिए हमेशा झूठ बोलते हो। अब जिसका किराया आ रहा होगा मान लो 5 लाख, वो बोलेगा 5 लाख कहाँ आता है किराया, income tax वाले आएंगे, इसका तो भाई 1 लाख ही किराया है, तो झूठ बोलेगा वो। तो इसलिए गवर्नमेंट इतनी आसानी से आप जितना मर्जी झूठ बोलो, वो कहता है हम तो आपको पकड़ ही लेंगे, आप झूठ बोल रहे हो। बोल रहा है आपका किराया 2 लाख है, चलो हम बुलाएंगे आपके पड़ोस को, आस पड़ोस को, कि भाई तेरा मकान का इस तेरा 2 लाख और पड़ोस वाला 5 लाख ले रहा है, तो ऐसा क्यों हो सकता है ना। तो हम आपका चेक करेंगे फेयर रेंट।
अब मान लो भैया फेयर रेंट पांच लाख पड़ोस वाला का है, तो वो बोलेगा तेरा भी पांच लाख ही होगा, तू नहीं ले रहा तो तेरी गलती है, तुझे टैक्स देना होगा। मान लो पड़ोस वाला भी मिल गया इसके साथ, हो सकता है ना कि भाई मैं भी दो बताऊंगा तू भी दो बताइयो, मिल गया तो बोलेगा अच्छा तुम दोनों मिले हुए हैं, अब हम बुलाते हैं एमसीडी वाले को, बोलते हैं एमसीडी वाले आप आओ और यहाँ का एरिया वेरिया नापो और नाप के बताओ कि पर कितना रेंट होना चाहिए, यानी म्युनिसिपल वैल्यू। एमसीडी वाले को, एमसीडी वाले को बुलाएंगे, वो बोलता है भैया इसका रेंट तो होना चाहिए छह लाख रुपए, वो बोलता है इसका रेंट होना चाहिए छह लाख रुपए। income tax वाले बोलेंगे भैया अब तुमने दो लाख लिया है, एक लाख लिया, हमें मतलब नहीं, आपका रेंट छह लाख होना चाहिए, आप छह लाख पे टैक्स दो। लेकिन आप जेन्युइनली दो लाख ही ले रहे हो किसी रिलेशन की वजह से, या आपने बोला भैया मेरे को ज्यादा नहीं कमाना, मेरे को दो लाख ही लेना है, तो अब क्या income tax वाले उससे छह लाख पे टैक्स ले लें? तो ये तो गलत हो जाएगा। अब जब मैं जेन्युइनली, तो फिर ऐसे केस में कोर्ट चला जाता है, कोर्ट होता है, कोर्ट वाले डिसाइड करते हैं, कोर्ट वाले बोलते हैं भैया इसका रेंट इतना होना चाहिए, और जज ने जो बोल दिया वो मानना पड़ेगा, चाहे आपने गुनाह किया है चाहे नहीं किया है, आपको तो सजा काटनी पड़ेगी। तो जज के पास जाएगा, जज एक डिसाइड करेगा भैया इसका तीन लाख होना चाहिए, तो भले ही आप दो लाख ले रहे हो तो आपको तीन लाख पर टैक्स देना पड़ेगा। तो ये सारे रूल हम जब लगाते हैं तो इसमें से जैसे कोर्ट ने बोला तीन लाख, तो हमें देना पड़ेगा किस पे, तीन लाख पे। तो जो जिस पे हमें टैक्स देना पड़ता है उस वैल्यू को क्या बोलते हैं, एनुअल वैल्यू। तो एनुअल वैल्यू रेंट नहीं है, एनुअल वैल्यू सभी की बातों को सुनने के बाद जो एक वैल्यू निकल के आता है उसको कौन सी वैल्यू बोला जाता है, एनुअल वैल्यू। तो क्या कहता है डेफिनेशन में, annual value of any property, any property, कोई भी प्रॉपर्टी हो। कंपैरिजन कहां से होगा हमारा, कंप्रेसिंग द ऑफ बिल्डिंग, कहां से, बिल्डिंग से, यानी यहां पे बिल्डिंग बोला गया कि भैया मकान से किराया आना चाहिए। और ऐसा भी पॉसिबल है कहां से आए, लैंड से। तो सर अभी तो आपने मना किया, लैंड के आगे लिखा गया है अपर टेंट देयर टू, इसका मतलब बिल्डिंग से तो समझ में आ गया कि मकान से जो किराया आएगा वो हाउस प्रॉपर्टी में टैक्स करेंगे, लेकिन land appertain thereto का मतलब क्या है, आइए उसको समझते हैं। जैसे मान लो ये घर है, ये घर है, अब इसका किराया आपका रेंट है। अब मान लो इस घर के आसपास का एरिया गार्डन है, ये गार्डन है, ये मान लो क्या है हमारा गार्डन है। तो जब मैं किराए पे दूंगा घर तो क्या सिर्फ मैं इसका रेंट लूंगा या पूरे एरिया का रेंट लूंगा?
पूरे एरिया का रेंट लूंगा मैं तो। अब वो ऐसा थोड़ी बोल सकता है भैया यहां से गार्डन हटा दो, मुझे सिर्फ घर का रेंट देना है। या मान लो रूम के साथ अटैच स्विमिंग पूल है, तो वहां तो कुछ घर वर नहीं बन रहा। तो ऐसे सिचुएशन में जो ये एरिया इस मकान से एकदम जुड़ा हुआ है, जिसको अलग करना पॉसिबल नहीं है, इसको बोला जाएगा लैंड अपर्टेंट there to. ये है हमारा लैंड अपर्टेंट there to. तो बोला गया कि घर के साथ ऐसा कोई मुख्य भाग, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो घर से अलग करना पॉसिबल नहीं है और वो घर के साथ जुड़ा हुआ है और भले ही उसके ऊपर कोई भी मकान ना बना हो, तो इससे भी जो किराया आएगा, क्योंकि मान लेते हैं कि आप मोटा मोटी में बोलूं पचास हजार किराया, तो आप बोलोगे सर चालीस हजार तो इसका ले रहा होगा और दस हजार गार्डन वार्डन का भी तो लेगा वो, तो पचास हजार। तो आपने मन में माना ना कि दस हजार रुपए गार्डन का होगा, लेकिन गार्डन के एरिया का तो भाई मकान ही नहीं है, लेकिन ये क्योंकि घर से जुड़ा हुआ है इसलिए अब आपका पूरा पचास हजार रुपए क्या माना जाएगा, rental income, income from house property. तो डेफिनेशन आइए क्या कहता है, कहता है कि भाई कोई भी एनुअल वैल्यू हो, कहता है the annual value any property, किसी भी प्रॉपर्टी से एनुअल वैल्यू आएगा तो बिल्डिंग और लैंड अपर्टेंट there to, जो भी बिल्डिंग होगा और उसके ऊपर लैंड अपर्टेंट there to होगा, of which the assessee. Assessee का मतलब क्या है? अब एसएससी का मतलब मान लो एक व्यक्ति है, एक व्यक्ति है, अब इसकी इनकम, इसकी इनकम है दो लाख और एक व्यक्ति है और मान लो इसकी इनकम है दस लाख। तो आपको छोटी सी जानकारी दे दूं कि तीन लाख से ऊपर अगर आपकी इनकम होती है तो उसके ऊपर आपको टैक्स भरना पड़ता है, और तीन लाख से अगर आपकी इनकम नीचे है तो आपको टैक्स नहीं भरना। मैं रिबेट विबेट हटा दो उस चीज को, एक बार दिमाग में रखो। तो तीन लाख से ऊपर इनकम है तो आपको क्या देना पड़ेगा, और तीन लाख से नीचे आपको देना पड़ेगा क्या? नहीं। अभी मान लेते हैं आप सभी स्टूडेंट हो, आपकी इनकम कुछ ना कुछ कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहा है, तो तीन लाख रुपए से ऊपर नहीं गई आपकी इनकम, मान लेते हैं साल की एक ही लाख रुपए है, तो क्या आपको टैक्स देना है? तो जवाब भाई आपको टैक्स नहीं देना है। तो अगर आपको टैक्स नहीं देना है तो आप एसएससी नहीं हो, आप एसएससी नहीं हो। अगर आप टैक्स, गवर्नमेंट कहती है ला भाई तू टैक्स देने के लायक हो चुका है, तू टैक्स दे सकता है, तो उसको क्या बोला जाता है? एसएससी। क्या बोला जाएगा? एसएससी। तो क्या कहा है, कहा गया यहाँ पे सर डेफिनेशन में, डेफिनेशन देखते हैं। कहता है कि any annual value property comprising of building, जो भी हमारा होगा कंप्राइजिंग ऑफ द बिल्डिंग और land appertained thereto of which assessee is the owner. यानी सर आपको ऑनर, यानी आपको देना, आप एसएससी हो तो आपको मकान मालिक।
मकान मालिक होना जरूरी है। एग्जाम्पल सर, मान लो मेरा ये घर है, इसका मकान मालिक ए है। अब ए ने इस घर को किराए पे किसको दे दिया? बी को दे दिया। अब बी भी बड़ा चालाक है, बी ने इस घर को किराए पे दे दिया किसको? सी को। अब यहां से किराया जो है, यहां से रेंट इसके पास आ रहा है, मान लेते हैं बीस हजार, और इसने यहां से अपनी बातचीत सेटिंग बना रखी है कि भाई मैं पंद्रह हजार रुपए दूंगा। ऐसा हो सकता है, नहीं हो सकता? तो अब यहां पे मालिक कौन है मकान का? रेंट तो दो जगह आ रहा है, इसके पास भी रेंट आ रहा है और इसके पास भी रेंट आ रहा है, लेकिन ऑनर कौन है? ये। तो सिर्फ यही हाउस प्रॉपर्टी इनकम पे टैक्स देगा, इसकी इनकम पे टैक्स होगा, लेकिन कहां पे होगा? अदर सोर्स में। ऐसे प्रोसीजर को बोला जाता है सब लेटिंग। मतलब मैंने किसी को लेट का मतलब किराए पे, मैंने किसी को किराए पे दिया और उसने आगे और फर्दर किसी को क्या करा, किराए पे दे दिया, तो उसे बोला जाता है सब लेटिंग। तो अगर आपको कब दोगे, आपके हाउस प्रॉपर्टी की इनकम कब मानी जाएगी? जब आप क्या होगे उस मकान के ऑनर। अब सर कौन से ऑनर, रियल ऑनर या फेक ऑनर? तो अब हम आगे ऑनर को अगर समझना है तो इसके लिए हमें आज सेक्शन 27 पढ़ना पड़ेगा, तब जाके समझ में आएगा कि ऑनर है क्या। अब ऑनर के अंदर हस्बैंड के हाथ में पैसे आ रहे हैं, वाइफ के हाथ में पैसे आ रहे हैं, भाई के हाथ में पैसे आ रहे हैं, बेटे के हाथ में पैसे आ रहे हैं, किसके हाथ में पैसे आ रहे हैं, कौन ऑनर है भाई इसका? क्योंकि मकान है तो अगर आप मान लो अपने पापा के बच्चे हो, आपने किराया लिया, तो किसका मकान है? बोलते हो मेरा ही मकान है ये तो। लेकिन ऑनर क्या जिसके डॉक्यूमेंट पेपर पे है वही ऑनर होगा? वो सारी बातें सीखेंगे सेक्शन 27 में, जहां पे ऑनर को अच्छे से डिफाइन किया गया है कि डीम्ड ऑनर भी हो सकता है। Is chargeable under the tax head of income from house property. Sir एक बार इस डेफिनेशन को और देखते हैं। सेक्शन 22 क्या कहता है? Annual value of any property, किसी भी प्रॉपर्टी का एनुअल वैल्यू, चाहे बिल्डिंग हो या फिर लैंड हो जो कि बिल्डिंग से जुड़ा हुआ हो, और of which assessee is owner, और अगर उसका एसएससी ऑनर है उस मकान का, इस चार्जेबल, उसको टैक्स देना होगा under the head of house property के अंदर उसको टैक्स देना पड़ेगा। कहता है the annual value of any building और portion of building occupy the assessee, मतलब एक घर है और घर का कोई हिस्सा मैं खुद रह लेता हूं और कुछ हिस्सा किराए पे, जैसे अभी ज्यादातर यही चलता है, ग्राउंड पे हम रह लेते हैं, फर्स्ट फ्लोर क्या दे देते हैं किराए पे। कहता है annual value of any building और पोर्शन ऑफ बिल्डिंग ऑक्यूपाई, ऑक्यूपाई मतलब जो खुद रह रहा है, by the assessee for the purpose of business और profession carried out by him not chargeable to the tax under the head. मतलब भैया अब ऐसा हो सकता है ना कि दो फ्लोर बना रखे हैं, फर्स्ट फ्लोर पे मैं रहता हूं, ग्राउंड फ्लोर पे मैंने क्या दे दिया, दुकान किराए पे, मतलब मेरा खुद का, ऐसा नहीं मैंने किसी को रेंट पे दे रखा है। रेंट पे किसी को भी दे दिया तो वो चाहे उसमें बिजनेस करे, चाहे उसके अंदर वो रह ले, चाहे उसको वो ताला बंद कर दे, मेरे पास रेंट आया तो मैं तो टैक्स दूँगा। लेकिन मेरा खुद का बिजनेस है और मैं वहाँ, मेरा खुद का मकान है और मैं वहाँ बिजनेस कर रहा हूँ और मैं एज एन रेंट अपने आप को देता हुआ, क्योंकि आपको पता है ऑनर अलग होता है और बिजनेस अलग होता है, तो उसमें मैं दिखा रहा हूं कि मैं ऑनर हूं तो मैं बिजनेस से रेंट ले रहा हूं। तो अगर ऐसा सिचुएशन मिला तो वो रेंट आपका हाउस प्रॉपर्टी में टैक्सेबल नहीं माना जाएगा, वो या तो आपका पीजीबीपी का पार्ट यानी बिजनेस का पार्ट माना जाएगा या फिर माना जाएगा आपका अदर सोर्स का पार्ट। ठीक है, आगे क्या कहता है sir, it should be specifically noted that, आपको ये नोट करना पड़ेगा what is the taxable under the income from house property is the annual value of the building और property and not rental income. यानी भैया आपको जितना रेंट ले रहे हो उसके ऊपर टैक्स नहीं देना है, किस पे टैक्स देना है? Annual value. मतलब सर अभी आपको मैंने बताया कि आप जितना रेंट ले रहे हो, रेंट तो आप 2 लाख ले रहे थे, लेकिन टैक्स किस पे भर रहे हो? 3 लाख। और जो ये आपने कुछ इसमें से माइनस प्लस कुछ भी अपना रूल लगा के मैंने इनकम निकाल के दिखाया, उसी को क्या बोलते हैं हम? Annual value. तो यही कहना चाहता है डेफिनेशन में कि मेरे भाई जो annual value of the building या फिर प्रॉपर्टी है, not are rental income, उसके वो रेंटल इनकम कभी हो भी सकता है और कभी नहीं भी। No doubt rental income is also taken as a consideration for determination of the annual value. इसमें दो राय नहीं है कि हम रेंटल इनकम को कंसीडर करते हैं एनुअल वैल्यू को निकालने में, लेकिन रेंटल इनकम कभी भी एनुअल वैल्यू नहीं होता। अगर मैं बोलूं कि rental income is equal to annual value, तो एनुअल वैल्यू ये बराबर कभी हो भी सकता है और कभी नहीं भी हो सकता, तो ऑलवेज तो बराबर नहीं होता। आगे कहता है in case let out the property but fair rent pay आपका important role of the determination of annual rate. आपने कितने पे किराए पे दिया ये मतलब नहीं है, इसका क्या रेंट होना चाहिए ये ज्यादा मायने रखता है कि आपका कितना टैक्स देना है। तो पहला सेक्शन था चार्जेबिलिटी का। तो क्या सर ये सेक्शन एग्जाम में पूछा जाएगा? मे बी, शायद, बहुत कम चांसेस है कि आपको बोलेगा कि income tax under the house property explain या डिफाइन बोला जाए income tax, income tax under the house property, या डिफाइन बोला जाए सेक्शन 22, तो आपको सिंपल जो डेफिनेशन लिखा हुआ है यही डेफिनेशन आपको लिख के आना है। इस डेफिनेशन में क्या बातें लिखी है कि आपको एनुअल वैल्यू पे टैक्स देना है और आपका या बिल्डिंग से आ जाए या बिल्डिंग अपर्टेंट there to, मतलब बिल्डिंग से जुड़ा हुआ कोई भी लैंड है उस पे हो जाएगा आपका टैक्सेबल। और देगा कौन? एसएससी देगा। और एसएससी कौन? जो ऑनर होगा वही देगा। अगर मैं ऑनर हूं लेकिन मैं एसएससी नहीं हूं तो कोई मतलब नहीं बनता मुझे इस इनकम पे टैक्स देने का।
तो ये पूरी की पूरी बात बताई गई। अब इसके अंदर कंडीशन आता है ऑनर कौन है, कंडीशन क्या है सर? तो अब हम समझेंगे कि ऑनर होता कौन है एक्चुअल में। तो आइए देखते हैं कि सर ऑनर कौन होता है, ऑनर कौन होता है, एक एक करके देखते हैं। काफी सारे पॉइंट्स बन जाते हैं ऑनर के। तो ऑनर देखते हैं क्या कहता है ये। ऑनर समझने के लिए कौन सा सेक्शन, सेक्शन 27, 20। अब ऑनर का मतलब देखो, मेरे नाम पे अगर कोई मकान है मैं तो ऑनर हूँ, लेकिन कई बार मेरे नाम पे मकान होता है लेकिन इसका रेंट मैं नहीं लेता, रेंट किसी कोई और लेता है। सपोज करो मिस्टर एक्स है और उसकी सिस्टर जो है वो फाइनेंशियली बहुत वीक है, उसने बोला चल यार ये मकान का जो किराया होगा तेरे नाम कर देता हूं, तो किराया सिर्फ उसके नाम पे जा रहा है, मालिक कौन है? मालिक तो मिस्टर एक्स है। तो इस सिचुएशन में किसका हैंड में इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी माना जाएगा? चलिए वो देखते हैं। कहता है in the certain cases legal ownership may vest one person where the taxability cast another person, मतलब कोई और लीगल ऑनर हो सकता है, टैक्सेबिलिटी किसी और ऑनर के हाथ में जाएगा, जिसको हम बोलते हैं सर कुछ है डीम्ड ऑनर। पहला केस, पहला केस, चलिए आइए एक एक करके हम केस को समझते हैं। केस नंबर वन, मिस्टर एक्स, ये मिस्टर एक्स है और ये है मिसेस एक्स, मिसेस एक्स, दोनों हस्बैंड वाइफ। अभी मैंने एक बात बताई कि 3 लाख से ऊपर अगर इनकम होती है तो फिर आप टैक्स दोगे, और 3 लाख से इनकम नीचे है तो आप टैक्स नहीं दोगे। अब मैं आपको बताता हूं, देखो ये क्या कलाकारी कर सकते हैं, क्योंकि लॉ पहले ना, मतलब कि पहले कानून था ही नहीं। अब पुराने टाइम पे जाओगे तो क्या कानून है, राजाओं के टाइम पे कोई कानून नहीं। तो जैसे जैसे चालाकी, जैसे जैसे मक्कारी करने लगे, वैसे वैसे कानून बनता है। अब ये वाला जो पॉइंट बता रहा हूं क्यों आया, इसकी कहानी सुनो कैसे। कहता है मिस्टर एक्स ने सोचा यार मेरी इनकम बन रही है 4 लाख। मिस्टर एक्स बोलता है यार मेरी इनकम बन रही है सपोज करो 4 लाख। अभी ये मान के चलना है आपको कि भाई 3 लाख से ऊपर टैक्स होता है। मेरी इनकम बन रही है 4 लाख, जिसमें मेरा एक मकान भी है, इसका एक मकान भी है, और इस मकान से इसका किराया आता है।
डेढ़ लाख। कितना किराया आता है? डेढ़ लाख रुपए इस मकान से क्या आता है, इसका किराया आता है। इसको टैक्स देना पड़ रहा है अब चार लाख पे, मान लो एक लाख पे दस परसेंट यानी दस हजार टैक्स देना। इसने दिमाग लगाया यार मैं अगर अपनी इनकम तीन लाख से नीचे ले जाऊं तो फिर मैं ये दस हजार जो साल को सरकार को फ्री में दे रहा हूं उससे बच सकता हूं मैं, क्योंकि टैक्स देना क्या है, फ्री में ही तो टैक्स दे रहे हो, तो बच सकता हूं। तो इसने क्या करा, इस रेंट को जो इससे रेंट आ रहा है डेढ़ लाख, इसने अपने वाइफ के नाम कर दिया। किसके नाम कर दिया? अपने वाइफ के। गवर्नमेंट आई, बोली कि भाई तुम्हारी इनकम चार लाख है, तुम्हें टैक्स देना है। उसने बोला मेरी इनकम चार लाख रुपए नहीं है, वो तो मैं अपनी वाइफ को दे देता हूँ, डेढ़ लाख उसकी इनकम है और मेरी इनकम जो मानी जाएगी वो कितनी मानी जाएगी, चार में से डेढ़ घटा दो। तो मैं तो चाहता हूं मैं आपको टैक्स दूं, लेकिन मजबूरी आपके कानून मुझे टैक्स भरने नहीं दे रहा, मेरी इनकम तो ढाई लाख है, बताओ कैसे टैक्स दूं। गवर्नमेंट ने बोला ऐसे नहीं होता, जिसके नाम पे मकान होगा उसी को टैक्स देना है, जिसके नाम पे क्या होगा मकान, उसके नाम पे टैक्स देना है। फिर मिस्टर एक्स ने सोचना चालू किया यार अब क्या किया जाए। इसने बोला हस्बैंड वाइफ है, मेरे नाम पे घर हो चाहे मेरी वाइफ के नाम पे घर हो, क्या फर्क पड़ता है, इस अगर मैं ये घर अपनी वाइफ के नाम पे कर देता हूं तो ऐसे सिचुएशन में फिर तो income tax वाला ये तो नहीं बोलेगा कि ऑनर होना जरूरी है। इसने ये घर इसके नाम पे कर दिया। अब क्यों किया इसके नाम पे घर, आप भी समझ पा रहे होगे और income tax वाला भी समझ पा रहा है। बोला कि भैया आपने जो सेक्शन 27, 22 पढ़वाया ना चार्जेबिलिटी, उसके अंदर आपने साफ साफ लिखा है कि ऑनर होगा तभी वही उस ऑनर ही उस रेंटल इनकम पे टैक्स देगा। अब इस मकान का मालिक तो नहीं हूं मैं, मैंने किसको दे दिया, अपनी वाइफ को दे दिया, इसकी मकान की मालिक वो है, वो समझे किराया क्या आता नहीं आता, मेरी इनकम तो देखो ढाई लाख रुपए है और डेढ़ लाख उसकी इनकम है, तो तुम उससे जाके टैक्स ले लो, मैं भी नहीं दे सकता वो भी नहीं दे सकते। तो यहां पे income tax को, क्योंकि अब इसने क्या करा है यहां पे आपको साफ साफ पता चल रहा है, ये टैक्स बचाने की कोशिश कर रहे हैं। income tax ने बोला कि भाई ठीक है मान लिया तूने इसको घर दिया, इससे कितने पैसे लिए पहले तू ये बता, घर बेचा है ना तूने उसको? बोला नहीं वो तो वाइफ है दे दिया। बोला ऐसे नहीं चलेगा, बेचने का मतलब सामान दो और पैसा लो, तूने इससे कितने पैसे लिए? अब इसने बोले पैसे तो नहीं लिए। बोला हाँ, यानी जो तूने उसको घर दिया है वो विदाउट कंसिडरेशन या एडुकेट कंसिडरेशन हो सकता है। विदाउट कंसिडरेशन का मतलब भैया पैसा नहीं लिया। अब बोले पैसे की बात है, बोले ला पांच सौ रुपए मैंने लो पांच सौ में बेच दिया घर। बोला एडुकेट कंसिडरेशन होना चाहिए, मार्केट वैल्यू तुझे लेना पड़ेगा। अगर तूने इससे मार्केट वैल्यू नहीं वसूला तो हम मान लेंगे कि ये घर तूने इसे सिर्फ टैक्स बचाने के लिए दे रखा है, ये घर किसका है, तेरा ही, और तुझे ही टैक्स देना पड़ेगा। कंपनी जो लॉ लेके आया, यानी डीम्ड, तू का मालिक नहीं है लेकिन मान लेंगे मालिक कौन है, तू ही है। मतलब तू मान चाहे मत मान, हमने तेरे को मालिक मान लिया है क्योंकि तूने इससे कोई पैसे नहीं लिए हैं। अब यहां पे और दिमाग लगाएगा ये कि सर चल ठीक है भाई पैसे की बात हुई ना, इसने इसको दे दिए पांच लाख रुपए, बोला ला मेरे को पांच लाख रुपए वापस दे दे।
क्योंकि पैसे तो घर में ही है। अब बोला मैंने देखो पैसे ले लिए इससे पांच लाख रुपए, इसको कैश दिया, बोला तू मेरे को बैंक में ट्रांसफर कर दे, अपने अकाउंट में जमा करवा के दे दिया। बोला अच्छा चलो अब ये बताओ, ठीक है हम मान गए कि ये घर तेरा है भाई और इसके घर के मालिक है, ये बताइए घर कितने का खरीदा? इसने बोला ये घर तो मेरे दादाजी ने खरीदा था पांच हजार का। मैंने अच्छा कितने का बेच दिया? बोला इसने मैंने पांच लाख का बेच दिया। तो कितना मुनाफा हो गया? चार लाख पिचानवे हजार हो गया। तो तेरे लिए एक और कानून बनाया गया है कैपिटल गेन का, घर बेचा और घर खरीदा, तो तेरे अब इस पे कैपिटल गेन भर तू फिर। तो अब इसको क्या भरना पड़ सकता है उस पे? कैपिटल गेन, यानी घर खरीद के घर बेचेगा तो कैपिटल गेन, यानी income tax के चंगुल से ये बच नहीं सकता। तो एक कैपिटल गेन का तो अलग एस्पेक्ट मैंने बता दिया। मेरा यहां पे कहने का मतलब है अगर कोई भी हस्बैंड अपनी वाइफ को घर दे देता है बिना किसी कंसीडरेशन का, मतलब फोकट में, और विदाउट एडुकेट कंसीडरेशन, मतलब जितना होना चाहिए उतने पैसे नहीं लेता, तो उस घर का मकान मालिक जिसने घर को दिया है वही माना जाएगा, जिसके पास घर है वो नहीं माना जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में जब ये लॉ आया तो बताओ किसको income tax भरना चाहिए था? मिस्टर एक्स को ही भरना पड़ेगा। अब बेचारा चार लाख रुपए की इसकी इनकम हो गई और चार लाख पे इसे क्या भरना पड़ेगा अब? टैक्स। इसने बोला यार वाइफ के चक्कर में फंस गए, अपने बच्चे को बुलाते हैं। अब मान लो इसका एक सन है, एक क्या है, सन है, इसका बेटा है, इसने अपने बेटे के नाम पे कर दिया। अब बेटे की उम्र जो है वो पांच साल है, यानी ये क्या है, माइनर। अपने बेटे के नाम पे मकान कर दिया, बोला भैया मैंने अपने बेटे के नाम पे मकान कर रखा है, रेंटल इनकम इसकी है, ये टैक्स देगा। तो लॉ ने कहा कि भाई तू अपने बीवी को कर, चाहे अपने बेटे को कर, चाहे अपनी बेटी को कर, ये माइनर है, इसको क्या समझ है कि इसके नाम पे मकान हुआ, तब भी तेरे को ही मान लेंगे तू ऑनर है और तुझे ही इस पे टैक्स देना पड़ेगा। ये लॉ पूरा बन चुका है। बनने के बाद अब हुआ ऐसा कि अब इसने घर जो दे दिया वो दे दिया किसको, अपनी डॉटर को। तो लॉ तो ऐसा बना कि भैया डॉटर हो चाहे बेटा चाहे बेटी, टैक्स तेरे को ही भरना है। अब डॉटर को शादी करने के बाद इसने अपने दामाद को दे रखा है गिफ्ट बाई के मेरी बेटी रहेगी घर में, दे देता हूं।
जैसे आपने सुना होगा मुकेश अंबानी ने अपनी बेटी को बहुत बड़ा घर दे दिया है। अब मान लो भाई इसने अपनी बेटी को दे दिया, रह इसकी बेटी रही है, शादी हो चुका है, अब रेंटल इनकम आता है तो अब कौन टैक्स देगा? अब ऐसे में बेचारा यही टैक्स भरता रहे तो अब इसके साथ क्या हो रहा है, नाइंसाफी। यानी इसका प्रॉपर्टी पे से कंट्रोल क्या हो चुका है। अगर इसका प्रॉपर्टी पे कंट्रोल रहा तो भाई तू ही मालिक है, अगर तेरा कंट्रोल प्रॉपर्टी से हट गया तो तू मालिक नहीं माना जाएगा। जिसको तूने दिया है, चाहे तूने उससे पैसे लिए हो, चाहे पैसे तूने उससे ना लिए हो, प्रॉपर्टी उसी की मानी जाएगी और वही उसके इनकम पे, रेंटल इनकम पे टैक्स देगा। यानी अगर वाइफ को देता है तो हस्बैंड ही देगा, अगर माइनर बच्चे को देता है तो कौन देगा? भैया उसके पापा ही देंगे। अगर मेजर सन को देता है तब भी उसके पापा ही देंगे, बेटा तो घर में ही है, कंट्रोल तो है उसका। अगर मेजर यानी मैरिड अपनी डॉटर को देता है, अब कंट्रोल खत्म हो गया, उसके ससुराल वाले थोड़ी वापस करेंगे, तो उस सिचुएशन में वो कंट्रोल वहाँ चला गया। ऐसे जब ये केस आया तो एक केस ऐसा आया कि मान लेते हैं मिस्टर राज, और राज के पास एक मकान है और राज ने एक मिस, अभी शादी नहीं हुई, मिस मान लेते हैं अनामिका, अनामिका जिससे शादी नहीं हुई लेकिन सब कुछ हो चुका है, रिश्ता वगैरह सब तय हो चुका है, अब बस मतलब सगाई वगैरह सब कुछ हो गई है, अभी शादी। अब इसने क्या करा, इसने इसके भावनाओं में बह के अपना एक फ्लैट इसके नाम कर दिया शादी होने से पहले, कि भाई यार चलो ठीक है अब शादी हो जाएगा, तुम सब कुछ संभालोगे ये वो, और इसने फ्लैट इसके नाम कर दिया। फ्लैट नाम हो, होते ही अब इसका रेंटल इनकम, सबसे पहले बताओ जो इससे रेंट आएगा, जो इस प्रॉपर्टी से रेंट आ रहा होगा उसको किसको टैक्स देना चाहिए, राज को देना पड़ेगा या फिर उसकी मंगेतर को देना पड़ेगा? अगर यहाँ पे राज को देना पड़ेगा तो मंगेतर भाग जाएगी। मंगेतर तो भाग भी सकती है भाई, शादी टूट जाती है। शादी देखो, शादी होने के बाद जो टूटता है उसे डाइवोर्स बोला जाता है, और फेरे लेने से पहले अगर दुल्हन भाग गई तो डाइवोर्स नहीं है, शादी नहीं हुई वो फिर। तो ऐसे सिचुएशन में इसका बहुत रिस्क में है, ये रिस्क में चल रहा है ये। तो ऐसे सिचुएशन में भाई टैक्स उसी को भरना पड़ेगा, इसके ऊपर टैक्स किसको भरना पड़ेगा? तो लॉ ने बनाया अगर ऐसा हो गया, ऐसा किसी ने करा तो जिंदगी भर घर भी वो ले गई, शादी भी नहीं हुई, और ये बेचारा सिर्फ हाउस प्रॉपर्टी भरता जा रहा है, तो कुछ तो इसके पास बचा ही नहीं ना, ये सिर्फ <laughs> income tax घर भी गया और income tax भी दिए जा रहा है। तो बोला भैया इसके ऊपर income tax किसको देना पड़ेगा, इसके मंगेतर को देना पड़ेगा।
अब मान लो, सपोज करो, एक और मान लेते हैं सिचुएशन, मान लो इसके बीच में डाइवोर्स हो जाए, तो आपने सुना होगा एलिमनी देना पड़ता है डाइवोर्स होने के बाद कि जो प्रॉपर्टी होता है उसके हस्बैंड का उसमें से कुछ हिस्सा मिलता है, और जितना भी मिलता हो वो कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि क्या हिस्सा दे रहे हैं। तो मान लो डाइवोर्स हो जाता है, कोर्ट ने बोला ये वाला घर इसके नाम करो, डाइवोर्स हो चुका है, इसको बोलते हैं लिविंग अपार्ट, या फिर एग्रीमेंट हो गया between the husband and wife कि अब हम भैया साथ नहीं रहेंगे, इसका एग्रीमेंट हुआ है कि हम साथ नहीं रहेंगे अब, उसे बोला जाता है डाइवोर्स। ऐसे सिचुएशन में इसने अपना घर अपनी वाइफ को दे दिया विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन, बिना किसी कंसिडरेशन के। अब इस घर पे बताओ कौन टैक्स देगा। अब इस पे बोला गया भैया तेरा कंट्रोल खत्म, डाइवोर्स हो गया, वो अब दूसरी शादी करने दे उसको। तो ऐसे सिचुएशन में अब इस पे कौन देगा टैक्स? इस पे टैक्स देगा हमारा उसकी वाइफ को ही टैक्स भरना पड़ेगा। यानी ये सेक्शन देखो, अब कानून ऐसे नहीं बना, ऐसे ऐसे कारनामे हुए हैं तब जाके कानून के अंदर बातें लिख लिख के लिख लिख के बहुत लंबा कानून बन जाता है इस तरीके से। तो पहला पॉइंट में यही समझाता है, सेक्शन 27 बना था तो कुछ सेक्शन 27 तो था ही नहीं, ऐसे हेर फेर की वजह से आ गया। तो देखो पहला केस क्या कहता है, एक बार हम देखते हैं। कहता है an individual who transfer otherwise other than adequate consideration. Law के लैंग्वेज थोड़ी सी ना टफ होती है, तो मैं जैसे बता रहा हूं तो उसको कोऑर्डिनेट करोगे समझ में आएगा। ट्रांसफर का मतलब होता है बेचना, यहां पे ऐसे नहीं बोला जा सकता मैंने घर सोल्ड कर दिया, बोले मैंने घर ट्रांसफर कर दिया, income tax में ये चलता है ट्रांसफर। ट्रांसफर कर दिया अदरवाइज मतलब अलावा, other than adequate consideration. Adequate consideration मतलब, मतलब एक लाख रुपए का घर है या एक करोड़ का घर है, मैंने पांच हजार रुपए में बोला पांच हजार रुपए दे दे, तो कंसिडरेशन जो बदले में पैसे मिला है वो एडुकेट नहीं है। एडुकेट का मतलब वो उतना नहीं है जितना होना चाहिए, मार्केट वैल्यू नहीं है। एनी हाउस प्रॉपर्टी अगर दे दिया जाए टू his और हर स्पाउस, अब स्पाउस कौन होता है, पति पत्नी आपस में हो सकते हैं, मैंने तो अभी हस्बैंड का एग्जांपल लिया, वाइफ ऐसा है, वाइफ भी कर सकती है गलती, तो वाइफ के केस के अंदर भी ऐसा हो सकता है। Not being a transfer, तो उसको बोला गया भैया अगर आपने कोई भी प्रॉपर्टी ट्रांसफर किया बिना कंसीडरेशन के या विदाउट एडुकेट कंसीडरेशन का, तो not being a transfer, इसका मतलब है उसे ट्रांसफर माना ही नहीं जाएगा, मानेंगे नहीं कि आपने बेच दिया इसको, हम ये मानेंगे कि इसके मालिक आप हो, सिर्फ income tax के अंदर। In connection with the agreement, अगर होता है एग्रीमेंट लीव अपार्ट, मतलब भैया हम अब नहीं रहना चाहते, हम अलग होना चाहते हैं, divorce of a minor child not being a married daughter, अगर वो मैरिड डॉटर नहीं है, is the deem to be the owner of the house property transferred. मतलब अगर मैंने अपना घर दिया, बिना कंसिडरेशन का, तो वो घर उसके नाम पे भले ही हो लेकिन उसके ऊपर रेंटल इनकम पे मुझे ही टैक्स देना पड़ेगा। अगर हमने डाइवोर्स का केस है तब उसको ही देना पड़ेगा। अगर चाइल्ड को देते हो तो मुझे देना पड़ेगा, लेकिन माइनर अगर आपका डॉट मैरिज डॉटर है, डॉटर अगर जिसकी शादी हो गई तब उसी को देना पड़ेगा टैक्स। तो ये पूरे सेंटेंस का कहने का मतलब ये है, एन इंडिविजुअल कोई भी व्यक्ति who transfer otherwise the adequate consideration, अगर उसका कंसिडरेशन प्रॉपर एडुकेट नहीं है, any house property his और हर स्पाउस का not being a transfer, उसको ट्रांसफर नहीं माना जाएगा। लेकिन in connection with apart leave, अगर ऐसा होता है डाइवोर्स का केस और minor child not being a married daughter, और अगर माइनर चाइल्ड है और जिसका मतलब कि माइनर चाइल्ड और मैरिड डॉटर नहीं हो, is the deem to be owner of the house property, ऐसे केस में कौन होगा? ट्रांसफरर। अब यहाँ पे दो होंगे, एक ट्रांसफरर होता है, एक ट्रांसफरी होता है, और एक होता है ट्रांसफरी, यानी ये घर इसका है, अब ये घर किसको बेच देगा? किसी व्यक्ति को बेचेगा। तो ये जो घर है इसका, अगर ये किसी व्यक्ति को बेचता है, ये घर किसी भी व्यक्ति को ये घर बेचता है, तो ऐसे सिचुएशन में ये माना जाएगा जो बेचने वाला है, सेलर है, उसे ट्रांसफरर बोलेंगे, और जो इस घर को लेने वाला है उसको क्या बोलेंगे? ट्रांसफरी। तो मैं आगे पूछ सकता हूं, बताओ ट्रांसफरर के हैंड में टैक्स होगा या ट्रांसफरी में? तो अगर डाइवोर्स के केस में बताओ किसके हैंड में टैक्सेबल होगा? ट्रांसफरी के केस में। और अगर मान लेते हैं डाइवोर्स नहीं है, विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन है, तो किसके हाथ में होगा? ट्रांसफरर के केस में होगा। तो पहला केस हमें यही बताता है ट्रांसफरर के केस में। ठीक है, ये बात समझ में आई पहले पॉइंट में आपको। चलिए एक, एक और पॉइंट, एक और केस देख लेते हैं हम, क्या कहता है सर, एक और केस देखते हैं। अब <clears throat> अब देखो, मान लो एक व्यक्ति जिसकी एज, इसकी एज 99 ईयर, आप समझ सकते हो कि कितना और जिएगा ये, ठीक है, कितने साल है इसकी? 99 साल। आप समझ सकते हो, अब हो सकता है कि सेंचुरी ना कर पाए और हो सकता है कर भी दे, दोनों पॉसिबिलिटी है। अब इसके हैं चार बेटे, एक ए है, एक बी है, एक सी है और एक डी है, चार बेटे हैं इसके, और इसके पास घर है। कलेश इसने पांचवा घर लेके कर दिया। चार घर होते तो क्या करते, एक एक दे दो भाई, जो पांचवा ले लिया ना, अब पांचवें घर की वजह से ये सेंचुरी नहीं मार पाएगा, इसको जीने नहीं देगा कोई भी। अब डेली का यही होगा यार, अब पता नहीं कब होगा, चार घर एक एक तो नाम हो गया, पांचवा घर किसको मिलेगा।
किसी को भी मिल सकता है। तो इसने एक वसीयत यानी विल, एक विल बनाया, वसीयत बनाया कि भाई अब मैंने जो भी था, पहला घर मैंने ए के नाम कर दिया, दूसरा घर मैंने बी के नाम कर दिया, तीसरा घर मैंने सी का नाम कर दिया, चौथा घर मैंने डी के नाम कर दिया, पांचवा घर क्या करूं मैं, तो इसको मैं कोशिश कर रहा हूं कि ये मैं मंदिर बना दूं, कुछ जाते जाते मैं कुछ अच्छा काम करके जाऊं। तो मैंने क्या बना दिया, अब भाई मंदिर बना दिया तो मंदिर को देख रेख के भी तो कोई चाहिए, तो ये घर बना दिया मंदिर, किसी के नाम पे है या नहीं है ये, ए के नाम पे, बी के नाम पे, सी के नाम पे, डी के नाम पे, किसी के नाम पे किया इसने, किसके नाम पे कर दिया इसने, मंदिर के नाम पे, और बोल दिया कि इस मंदिर का सारा देख रेख मेरा बड़ा बेटा मिस्टर ए करेगा। ये नहीं बोला इसके नाम पे, बोला इस मंदिर के सारी देख रेख कौन करने वाला है, इसका बड़ा बेटा ए। अब बताओ इस मकान का जो पांचवें मकान का मालिक तो यही है, फिलहाल चारों के नाम कर दिया वो तो अलग हो गया इसके मकान। अब आफ्टर द डेथ इस मकान की देखरेख कौन करेगा, ए। क्या ये इस मकान का मालिक इसके नाम पे प्रॉपर्टी का पेपर हो जाएगा क्या? नहीं होगा भाई, उसने दिया ही नहीं। लेकिन यहाँ पे मंदिर में बहुत सारे ऐसे मकान होते हैं, जैसे आप जाओगे, जैसे वैष्णो देवी जाओगे तो वहां पे वैष्णो देवी पे भगवान बना रखा है, बहुत जगह रुकने की जगह होती है, वहां से किराया आता है। अब यहां से रेंटल इनकम आ रहा है, इस मंदिर से रेंट, और बोला गया ए income tax ने बोला भैया रेंट, तो रेंट भाई, तो ए ने बोला हाँ भाई मैं लेता हूं रेंट। income tax ने बोला तो फिर तो आपको इस पर टैक्स देना पड़ेगा। बोला कौन सा टैक्स? बोला income under the head of house property आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो उसने बोला सेक्शन 22 कहता है कि आपको ऑनर होना पड़ेगा, मैं तो ऑनर नहीं हूं, मैं तो टैक्स नहीं दूंगा। income tax वाला भी कहां रुकने वाला, बोलता है 27 पढ़ो। सेक्शन 27 में एक बात लिखा है कि अगर ऐसा सिचुएशन हुआ तो ऐसे सिचुएशन को बोलेंगे इम्पेरिटेबल स्टेट, मतलब वो घर जो बांटा ना जा सके तो तुम उसके ऑनर नहीं होगे, लेकिन अगर तुम उसके सिर्फ केयर टेकर भी हो गए तो तुम्ही को इसके ऊपर क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। तो दूसरे पॉइंट की वजह से ये टैक्स देना पड़ रहा है, क्योंकि देखो 22 तो कहता है ऑनर होना चाहिए, इस केस में ये ऑनर नहीं है, फिर भी इसको टैक्स देना पड़ेगा अंडर द हेड ऑफ किसके, हाउस प्रॉपर्टी। तो ऐसा प्रॉपर्टी जो डिवाइड ना हो सके उसे बोला जाता है इंपेरिटेबल स्टेट, जो पॉइंट नंबर हमारा 2 कहता है। ये रहा point number 2, the holder of impartible estate is the deemed to be the individual owner of the all property जो कि कंप्राइज्ड इन द स्टेट, मतलब इस प्रॉपर्टी से जितना भी वो जुड़ा हुआ होगा, काम करेगा, उस केस के अंदर उसी को टैक्स देना पड़ेगा। सेक्शन 27 क्यों बना है? बना इसलिए है क्योंकि आप उस टाइम पे उसके ऑनर नहीं भी होगे, लेकिन ये सेक्शन आपको ऑनर बना देगा income tax भरने के लिए। जैसे मिस्टर ए उसका बेटा था, वो ऑनर नहीं था, लेकिन इस सेक्शन ने उसको ऑनर बना दिया।
सेम ऐसे देखा जाए, हस्बैंड ने उसकी वाइफ को घर दे दिया था, ऑनर वो नहीं था उस घर का, लेकिन इस सेक्शन ने उसी को वापस से ऑनर बना दिया for the purpose of tax. Sir अगर हाउस गिफ्ट में दिया हो तो भी बिल्कुल गिफ्ट में दिया है, कंसिडरेशन नहीं लिया तो ऐसे तो गिफ्ट गिफ्ट चलता रहेगा, टैक्स बच, सरकार हाथ पे हाथ धरे रहेगी, भैया गिफ्ट में दिया हो किसी में भी दिया हो, अगर आपका कंट्रोल तब भी उस घर के ऊपर है तब आपको ही टैक्स देना पड़ेगा, अगर आपके कंट्रोल से बाहर चला गया तो नहीं देना, तो आपको नहीं देना है उसके ऊपर टैक्स। चलिए सर इसके बाद दो केस के बाद अगले पॉइंट पे आते हैं, अगले पॉइंट पे आते हैं, आ जाइए। एक आपने सोसाइटी का नाम सुना होगा, फ्लैट जैसे होता है, आपने सुना होगा सोसाइटी होता है। दिल्ली में तो खैर अब बहुत ज़्यादा सोसाइटी हो गया है। जैसे कि सिंपल सा एग्जांपल एक लूँ मैं तो एक सब टीवी पे नाटक भी आता था तारक मेहता का उल्टा चश्मा, तो उसमें उसका एक सोसाइटी मतलब एक उनकी दुनिया होती है, सब आपस में मिलते जुलते रहते हैं, सब उनका अपना अलग पार्क होगा, मतलब सारे बैठेंगे, होली होगा तो सब घर से निकल के एक साथ खेलेंगे, दिवाली होगा हर कोई दिवाली मनाएगा, मतलब एक अपना एक फैमिली टाइप का बना लेते हैं सोसाइटी। और ये बनता पता है कैसे, बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत सारे लोग के पास रहने का पहले घर नहीं होता है, फिर ये जाते हैं किसके पास, सरकार के पास, गवर्नमेंट के पास, और गवर्नमेंट को बोलते हैं भैया हमारे पास इतने पैसे हैं और हम सब बेघर हैं, लेकिन हमारे पास पैसे हैं, तो आप हमें कहीं सस्ती जमीन दे दो, एक बड़ी जमीन दे दो, और उस जमीन को हमें दे दो, उसके ऊपर हम क्या करेंगे, बिल्डिंगें बना लेंगे और घर बना लेंगे, उसमें हम सब रह लेंगे। तो गवर्नमेंट इस केस में मदद करता है। गवर्नमेंट क्या करेगा, एक ऐसी जगह पे जमीन अलॉट कर देगा जहां पे डेवलप हो भी सकता और नहीं भी हो सकता। और ये जमीन भैया इसमें से कोई मुखिया गया होगा, गवर्नमेंट से बात कर रहे हैं, तो ये जो जमीन है ये जमीन किसी एक व्यक्ति के नाम पे नहीं होगा। ये जमीन बोलेगा अच्छा किस नाम से अपना घर रखना चाहते हो, इसने बोला हम रखना चाहते हैं जनता फ्लैट के नाम से, तो इस घर को एक बोलेगा रजिस्ट्रेशन कराओ जनता फ्लैट, तो ये अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाएगा कोऑपरेटिव सोसाइटी में। किसमें रजिस्ट्रेशन करा लेगा, एक लॉ है हमारा कोऑपरेटिव सोसाइटी, उसमें रजिस्ट्रेशन करा लेगा। और फिर गवर्नमेंट क्या करेगी, ये पूरी की पूरी जमीन इस कोऑपरेटिव सोसाइटी के नाम पे कर देगी। जब गवर्नमेंट ये पूरी सोसाइटी प्रॉपर्टी कोऑपरेटिव सोसाइटी के नाम कर देगी तो यहां पे ये क्या करेंगे, बिल्डिंगें बना लेंगे।
अब बताओ इस जमीन का या इस बिल्डिंग का मालिक कौन हो सकता है? इसमें से कोई एक बंदा हो सकता है क्या? कोई भी नहीं हो सकता। अब जिसने जितने पैसे दिए होंगे उसके हिसाब से उनको वो फ्लैट अलॉट कर दिया जाएगा और उसको उस फ्लैट का पता है क्या दिया जाएगा? ओनली टोकन नंबर। ओनली क्या दे दिया जाता है वहां पे? टोकन नंबर दिया जाता है। तो कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट सोसाइटी, जितने भी सोसाइटी होते हैं उसमें आप घर के मालिक नहीं होते, वहां पे आपको सिर्फ क्या दे दिया जाता है? टोकन नंबर, पर्ची टाइप की दे दी जाएगी आपको। तो उस घर के आप मालिक तो हो नहीं, लेकिन 22 क्या कहता है आपको रेंटल इनकम पे हाउस प्रॉपर्टी टैक्स में देने के लिए आपको क्या होना चाहिए? ऑनर। तो इस केस के अंदर अगर यहां पे किसी व्यक्ति ने अपने घर को रेंट पे चढ़ा दिया तो रेंट पे देने के बाद जो रेंट आएगा तो ये तो साफ मुकर जाएगा कि भैया हम तो इस मकान के मालिक ही नहीं है, हमें तो सिर्फ क्या है, टोकन मिला हुआ है। तो 27 फिर आता है, बोलता है कि अगर ऐसा कोई सिचुएशन हुआ तो ऐसे सिचुएशन में आप इसके मालिक नहीं हो, कोई बात नहीं, हम आपको ही इसका डीम्ड मालिक यानी डीम्ड ऑनर मान लेंगे और इस पे आपको ही टैक्स देना पड़ेगा। समझे बात थोड़ी सी? चलिए देखते हैं क्या कहता है पॉइंट। कहता है a member of cooperative society, member मतलब टोकन मतलब आपको मेंबर बना दिया जाता है। कंपनी और other AOP association of person whom building part thereof allotted या लीज पे हो under the house building scheme के अंदर। जैसे आपने कभी सुना होगा ना कि भाई इस, अ, डीडीए के फ्लैट निकल रहे हैं, तो डीडीए के फ्लैट आपके नाम पे थोड़ी ना होता है, वो तो आपको सिर्फ वहां पे मेंबर बना दिया जाता है। 99 ईयर के लीज पे होता है हमेशा, जितने भी डीडीए फ्लैट हैं वो 99 साल के लीज पे ही होता है स्टार्टिंग में। उसके बाद गवर्नमेंट बोलती है तुम खरीदना चाहते हो तो कुछ पैसे लेके उसको बेचती है, इस बात का ध्यान रखिए। तो कहता है अलॉटेड हो या लीज पे हो under the house building scheme of the society, company जो भी हो सकता है, association shall be deemed to be the owner of the building a part thereof even through the cooperative society is a company association is the legal owner, क्योंकि इस बिल्डिंग का लीगल ऑनर तो वो कोऑपरेटिव सोसाइटी या कंपनी या डिपार्टमेंट माना जाएगा, लेकिन आपको क्या मान लिया जाएगा, डीम्ड ऑनर, और आपको ही टैक्स देना पड़ेगा। डीम्ड ऑनर में अभी तक हमने तीन पार्ट देखा है। पहला, ऐसा घर जिसको बांट ना सके तो जो उस घर का देख रेख करेगा उसको टैक्स देना है। दूसरा, अगर अपने हस्बैंड ने अपनी वाइफ के घर नाम कर दिया है बिना पैसे लिए हुए तो उसके हस्बैंड को ही टैक्स देना पड़ेगा। अगर हस्बैंड ने अपना घर अपने बच्चे के नाम कर दिया है तो उसके, आ, मतलब पापा को ही टैक्स देना पड़ेगा। अगर मान लो कि मेजर या मैरिड डॉटर के नाम किया है तो भैया उसकी डॉटर ही टैक्स भरेगी। अगर डाइवोर्स हो जाता है तो उस केस में उसकी वाइफ अलग टैक्स भरेगी उस रेंटल इनकम पे। अगर आप मान लो कि आप वहां कोऑपरेटिव सोसाइटी में घर का मेंबर बनते हो, ऑनर नहीं हो, तब भी आप मेंबर हो तो ऑनर के बराबर माने जाओगे और आपको ही उसके ऊपर क्या देना पड़ेगा, रेंटल इनकम पे टैक्स देना पड़ेगा। ये सारे का सारा हमारा सेक्शन डीम्ड ऑनर का चल रहा है जो कि कर रहे हैं। हमने सी तीन पार्ट देख लिया, चौथा पार्ट आ जाता है डी।
क्या कहता है? A person who is allowed take a retain position of the building. एक पहले हम एक इसको समझ लेते हैं क्योंकि समझने के बाद थोड़ा ज्यादा समझ में आता है। आपने एक मूवी देखी होगी बाजीगर, देखी आपने? शायद आजकल तो बहुत लोग नहीं देखते होंगे, यही होगा ना बाजीगर, ठीक है। बाजीगर मूवी, इसमें कौन हीरो है? शाहरुख खान। हीरोइन दो है, एक है मेरे ख्याल, एक है, दो, दो है। और यहाँ पे शाहरुख खान का देखा जाए और इसके अंदर कहानी थोड़ी सी स्टोरी बताता हूं मैं। होता यह है कि शाहरुख खान के पिताजी और उसका एक दोस्त होता है, वो दोनों एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं। बिजनेस स्टार्ट करने के बाद बहुत मेहनत से बिजनेस स्टार्ट करते हैं। तो शाहरुख खान के फादर को अचानक से जरूरत पड़ जाती है जाने के लिए, तो वो क्या करता है, अपने दोस्त को बोलता है यार, क्योंकि वो मेनली उसके सॉरी दोस्त भी दोस्त की तरह मानता है, वैसे उसके वहां पे काम करता है, तो इतना लॉयल हो जाता है वो काम करते करते। तो शाहरुख खान के फादर को लगता है यार इतना ईमानदार व्यक्ति है, ये सारी चीजें, तो एक तरीके से उसके ऊपर सारी जिम्मेदारी, उसके ऊपर आंख बंद करके भरोसा करता है वो अपने दोस्त के, दोस्त कह लो या उसके अंडर काम करने वाला कह लो या नौकर कह लो, कुछ भी कह लो। एक दिन शाहरुख खान के फादर को जाना पड़ता है, कहीं बाहर जाना था अर्जेंट में, तो फिर बोलता है कि मैं जा रहा हूं, सारी चीजें तुम देख लेना। तो जो उसके पास काम करता है, मैनेजर जो होता है उसका, या दोस्त के तरीके से होता है, वो बोलता है कि आप चले जाओगे तो फिर यहाँ पे इतने बड़ी बड़ी डील कैसे होंगी, सारी डील पे कौन साइन करेगा, क्योंकि ऑनर तो आप हो, तो डील पे साइन कौन करेगा, डील पे हम साइन कर नहीं पाएंगे, और कर नहीं पाएंगे तो सारा कॉन्ट्रैक्ट निकल जाएगा और आप कंपनी नुकसान में चले जाएगा। शाहरुख खान के फादर कहते हैं कि हाँ बात तो सही है। तो वो क्या करता है कि बोलता है मैं ऐसा करता हूँ, कुछ दिनों के लिए सारी पावर तेरे को दे देता हूँ। एक वो डीड बनाता है कि मैं अभी कुछ दिनों के लिए अभी गांव जा रहा हूं, या फिर मैं अपने जिस काम के लिए जा रहा था मैं जा रहा हूं, और जाने के बाद जो भी साइनिंग अथॉरिटी है सारे के सारे इसको दे दिया है। अब जैसे उसको साइनिंग अथॉरिटी मिलती है, उसके बाद उसके जो शाहरुख खान के फादर होते हैं वहां से काम खत्म करके बाहर अंदर आते हैं। आने के बाद फिर उसको जो गेट कीपर होता है अंदर घुसने नहीं देता, बोलता कौन, बोलता मुझे पहचाना नहीं, बोला बड़े साहब का आदेश आपको अंदर ना आने दिया जाए। बोला भाई मैं तुम्हारा ऑनर हूं, मैंने रखा था, बुलाओ उसको। तो जो उसका मैनेजर होता है वो एक और विल बनाता है, क्योंकि उसके पास सारी पावर आ चुकी होती है कि वो उस बिल का क्या करेगा, जो भी साइन कर सकता है। तो उसने एक और विल बना लिया और विल पे लिख दिया इस प्रॉपर्टी के सारा मालिक मैं ही हूं। यानी उसने उस विल जो उसके पास डॉक्यू एग्रीमेंट था, उस एग्रीमेंट को बोला जाता है पावर ऑफ अटॉर्नी। क्या बोला जाता है कि अगर हम अपनी पावर किसी को डेलीगेट कर दे, किसी को दे देते हैं, तो उसको बोला जाता है पावर ऑफ अटॉर्नी। तो जो शाहरुख खान ने के फादर ने पावर ऑफ अटर्नी अपने मैनेजर के नाम किया था। मैनेजर ने उस पावर ऑफ अटर्नी का फायदा उठा के क्या करा, अपने नाम सारी प्रॉपर्टी कर ली और बोला आज से परमानेंटली मालिक मैं हूं, क्योंकि मेरे पास पावर है कि मैं कुछ भी कर सकता हूं। उसके बाद उसने शाहरुख खान के फादर को निकाल दिया। शाहरुख खान के फादर बहुत डिप्रेस में थे। डिप्रेस होने के बाद बहुत ज्यादा दिक्कतें हुई। फिर शाहरुख खान ने भी कसम खाई कि मैं भी इसके साथ ऐसा ही करूंगा। तो सेम वही सिचुएशन शाहरुख खान ने भी किया। पहले उसकी डॉटर से शादी की, उसकी डॉटर से शादी करने के बाद भरोसा जीता, भरोसा जीतने के बाद फिर उसने साइन करवा लिया, साइन करवाने के बाद उसको भी वहां से निकाल दिया। तो ओवरऑल कहानी में क्या बताया गया है, पावर ऑफ अटर्नी क्या चीज होती है। पूरे फिल्म की कहानी अगर बोला जाए तो बोला गया भैया बाजीगर मूवी देख लो, पावर ऑफ अटर्नी समझ में आ जाएगा। बस वहां पे पावर ऑफ अटर्नी बताया गया है। तो पावर ऑफ अटर्नी में आप ऑनर नहीं होते, आपको सिर्फ कुछ दिनों के लिए पावर मिलता है। मान लेते हैं ए, ए का घर है, ए ने इस घर का पावर ऑफ अटर्नी किसके नाम कर दिया, बी के नाम कर दिया। अब बी जो इसका मालिक नहीं है, बी कौन है, इसका सिर्फ पावर ऑफ अटर्नी कुछ टाइम के लिए है, लेकिन ये चाहे तो इस घर को अपने नाम पे तो कर ही सकता है। तो ऐसा अगर सिचुएशन हुआ तो इस रेंटल इनकम पे टैक्स कौन भरेगा, मिस्टर बी भरेगा, ना कि मिस्टर। तो अगर कोई पावर ऑफ अटर्नी वाला केस होता है तो जिसके नाम पे पावर ऑफ अटर्नी है वो मालिक नहीं है, ये मालिक थोड़ी है इस मकान का, लेकिन इसको क्या मान लिया, मान लिया जाएगा, डीम टू बी ऑनर मान लिया जाएगा, और इसके ऊपर टैक्स कौन देगा, बी देगा। अब इस केस में ये नहीं बोल सकता कि भैया अब एक तो उसको मैं निकाल भी दिया और बोला रेंटल इनकम है जा भाई तू उससे ले, मेरी मकान थोड़ी ना, उसका मकान है उससे भर। तो उस सिचुएशन में ये वाला पॉइंट बना हमारा, कहता है a person who allotted taken retain possession of any building, मतलब रखने की परमिशन मिल गई, part there of part performance, मतलब कुछ performance as a contract in nature of refer section 53 A of transfer of property act. तो हमारे प्रॉपर्टी के जितने भी लीगल केस होते हैं ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के हिसाब से होते हैं। Is to be deemed to be owner of that building a part thereof, वो व्यक्ति जिसको ये ट्रांसफर किया गया है वो इस बिल्डिंग का मालिक माना जाएगा डीम्ड, और उसी को ही देना पड़ेगा। मेरे ए और बी में बी को मालिक मान, माना जाएगा और बी को ही उस पर क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। बी ये कह के नहीं बच सकता कि मैं इस मकान का मालिक हूं ही नहीं तो मैं टैक्स नहीं दूंगा, क्योंकि उसके नाम पे अगर पावर ऑफ अटर्नी है तो उसी को टैक्स देना पड़ेगा। सर ई पॉइंट क्या कहता है, लीज। अब बहुत सारी चीज होती है ना जो लीज पे ली जाती है। अब लीज दो तरीके के होते हैं, लीज क्या होता है अगर मैं बताऊं तो जैसे मैंने अभी बताया, तो बहुत सारे लोग ऐसे थे, चांदनी चौक वगैरह में जाओगे आप तो इस जगह पे देखोगे तो बहुत सारे ऐसे पर्सन थे जो कि, जो जितने ही व्यक्ति थे बहुत सारे अंग्रेजों के जमाने के टाइम पे जो राजा थे उनसे हाथ पैर जोड़ के उस मकान को किराए पे ले लिया। और उस टाइम पे किराया था उसका कितना, पचास पचास पैसे भी बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, बहुत कम अमाउंट था, ठीक है। तो इतने सस्ते पे क्या करा उसने, उसको किराए पे ले लिया। और आज भी वहां का किराया वो व्यक्ति उतना ही पे कर रहा है जितना उस टाइम पे था, क्योंकि उस टाइम पे कितने साल के लीज पे ले लिया, निन्यानवे साल के लीज पे। तो एक तरीके से वो उसका मालिक ही बन गया। तो बोला गया कि अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी लीज पे लेते हो, लीज मतलब बारह साल से ऊपर होना चाहिए, ऐसा नहीं कि छह महीने के लिए लीज पे लिया बोले मेरा मकान है ये, मैं ये अब समझूंगा इसको, नहीं, बारह साल से ऊपर के लिए किसी प्रॉपर्टी के लिए आप अगर लीज पे लेते हो तो उस सिचुएशन में उसका मालिक आप ही माने जाओगे। अगर वहां से किराया आएगा तो आपको ही उस पर क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। यहां पे सब लेटिंग का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। तो वही कहता है a person acquire any right excluding right away from lease from month to month. एक मंथ मंथली भी बनता है क्योंकि एग्रीमेंट ज्यादातर अब पता है बहुत चालाक हो गया इसकी वजह से, उन्होंने बोला एक साल का एग्रीमेंट होगा, एक साल बाद फिर क्या करते हैं वो रिन्यू कर देते हैं, तो वो वाला नहीं, इकट्ठा बन गया, मंथ ऑन मंथ एक्सक्लूड होगा। In respect of building और part of thereof virtue any of the following transaction shall be deemed to be the owner, उस केस में वही ऑनर माना जाएगा। यहाँ पे बेसिकली बोला गया not less than twelve year, बारह साल से कम का नहीं होना चाहिए, बारह साल से ज्यादा होना चाहिए। कोई नीचे कर रहा है क्या? नो, देखना एक बार, बारह साल से ऊपर होना चाहिए। सर लास्ट पॉइंट एक बार रिपीट कर दो, डीम्ड ऑनर तो सही हो जाएगा कॉर्पोरेट। लास्ट पॉइंट में क्या कहता है कि लास्ट पॉइंट के अंदर कहने का मतलब है कि अगर आपने अगर आपने कोई भी प्रॉपर्टी लीज पे लिया हो, इस इस सेक्शन का पहले कोर फंडा क्या है समझो। इस सेक्शन का मतलब है आप उस प्रॉपर्टी के मालिक नहीं हो लेकिन आपको मालिक बना दिया जाएगा, ये सेक्शन इसलिए बना। तो अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी लीज पे लेते हो बारह साल के लीज से, बारह साल से ज्यादा के लीज पे, तो मालिक तो इस प्रॉपर्टी का कोई और है, लेकिन हम बोलेंगे भैया तूने लीज पे लिया है तो तू ही इसका मालिक है। अगर तुमने किसी को फर्दर रेंट पे दिया तो तेरे को उस पर हाउस प्रॉपर्टी टैक्स देना पड़ेगा, ना को ना कि जो रियल ऑनर है। तो बस ये लास्ट वाला पॉइंट यही कहता है। देखो कहता है transfer of any land और building a part of building way of sale और exchange lease for them less than twelve year, बारह साल से कम होगा, including the extendable lease period हो सकता है इसमें, include allow the possession of the such property, जो उस प्रॉपर्टी का पोजीशन मतलब आपके अंडर आ जाएगा वो क्राइटेरिया में, take a rental a part of performance maintain, मतलब कहने का मतलब वही है टोटल मिला के कि वो उस केस में आपको मालिक मान लिया।
स्टूडेंट को क्लियर है? हर एक स्टूडेंट को क्लियर है? आज हमने बस ज्यादा नहीं पढ़ा है, बहुत छोटा सा टॉपिक किया है कि भैया हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है और हाउस प्रॉपर्टी में हम सिर्फ और सिर्फ इतनी सारी जो बातें हुई है पता है किस वजह से, ये कहाँ गया, कहाँ गया भाई वो, ये जो ऑनर बोल दिया ना, इस ऑनर की वजह से, यानी हमने आज देखा जाए ओवरऑल तो सिर्फ ये डेफिनेशन पढ़ा है और डेफिनेशन में भी कहाँ तक, सिर्फ यहाँ तक डेफिनेशन पढ़ा है बस। इस डेफिनेशन में हमने क्या क्या पढ़ा है, इस डेफिनेशन के अंदर हमने सारी चीजों को देख लिया और डेफिनेशन को देखने के बाद इसके अंदर ऑनर भी समझ लिया और बाकी एनुअल वैल्यू थोड़ा बहुत हमने समझ लिया है। क्लियर है? किसी स्टूडेंट को इसमें दिक्कत बताइए, किसी बच्चे को कोई दिक्कत? अगली क्लास में हम इसके न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे, अभी सिर्फ आपको ये पढ़ना है। अगली क्लास के अंदर हम इसके न्यूमेरिकल छोटे-छोटे के किस तरीके से देखो, म्युनिसिपल वैल्यू, फेयर रेंट पहले हम समझेंगे। अगली क्लास हमारा एजेंडा होगा सेक्शन 23 समझना, उसके बाद 23 को कैसे अप्लाई करते हैं वो समझेंगे हम अगली क्लास में, ठीक है। कल संडे है, कल नहीं लेंगे। तो किस सर कल क्लास होगी? नहीं, कल क्लास नहीं होगी। हाँ, रिकॉर्डेड वाला सेक्शन डल जाएगा कल। आप सभी को आज की क्लास समझ में आई या नहीं आई बताइए फटाफट कमेंट में। हाँ बिल्कुल सभी हो जाएगा अर्नव। गोकुल धाम सर अगर हाउस गिफ्ट में हो बिल्कुल तब भी लगेगा टैक्स। बुक अभी भी नहीं आई है, बुक वो कह रहे हैं कि सर बुक जो आ जाएगी जैसे आएगी, मुझे ज़्यादा है कि मैं बुक दूंगा तभी मैं क्वेश्चन, क्योंकि प्रैक्टिकल भी स्टार्ट हो गया है, तो बुक मान के चलिए कॉलेज खुलने के बाद अगस्त में ही आएगा आपका, 1 से 2 अगस्त 3 अगस्त तक आ जाएगा बुक। और बुक का नाम है आपका ग्रीस आहूजा। तो ग्रीस आहूजा के जैसे ही बुक आएगी सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा बुक आ गई है, और ऑनलाइन लिंक भी भेज दूंगा मैं, फोटो भी भेज दूंगा, और नियर बाय जहां भी शॉप मिले वहां पे भी मिल जाएगी आपको।
चलिए तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। वेरी वेरी गुड नाइट, अगली क्लास में मिलेंगे सेम टाइम पे। और कुछ बच्चे हैंड रेज कर रहे हैं, अब देखते हैं, ये हैंड रेज वाला बहुत जल्दी मुझे इनेबल करवाना पड़ेगा। तो आज वाली क्लास को आपको नोट करना है प्रॉपर। नोट करने के बाद आप उसके नोट्स बनाइएगा, नोट्स बनाने के बाद एक बार रीड जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको याद रहे। आने से पहले ना बेसिक कॉन्सेप्ट वाली क्लास एक बार रजिस्टर पलट के जरूर से जरूर देखना। ऐसा नहीं कि यार एक साथ नोट करेंगे चैप्टर खत्म होगा तो एक दिन में पूरी नोटिंग कर लूंगा, तो वो बहुत गलत अप्रोच होता है। आपको डेली बेसिस पे काम करना होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, good night, take care.